तो हेलो गाइज, आज की हमारी इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। गाइज मैं आज आपको बताऊंगा बहुत ही यूनिक ट्रिक जिससे आप लोगों की लाइव स्ट्रीम बार बार बंद नहीं होगी। तो गाइज आप लोगों को अगर इसी प्रकार की ज़बरदस्त यूनिक ट्रिक चाहिए तो गाइज चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन ऑन कर देना है। गाइज अगर आप लोगों की लाइव स्ट्रीम बार बार बंद होती है तो गाइज मेरे पास उसका ज़बरदस्त इलाज है, यानी कि बहुत ही यूनिक ट्रिक है। तो गाइज आप लोग उसे फॉलो करके यहाँ पर आप लोगों की लाइव स्ट्रीम कभी बंद नहीं होगी। तो गाइज आप लोगों के पास अगर ये rooter ऐप्स नहीं है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से DOWNLOAD कर लीजिए। और DOWNLOAD करने के बाद आपको सिर्फ अकाउंट उन्हीं नंबरों से बनाना चाहिए जिन नंबरों से आपका पेटीएम बना होना चाहिए। अगर आप लोगों का पेटीएम नहीं बना हुआ है तो गाइज आप लोग यहाँ पर उन नंबरों का यूज नहीं कर सकते हो और आप लोगों को यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं मिलेगा। तो गाइज ये हो गई हमारी अकाउंट बनाने की सारी डिटेल। अब चलते हैं वीडियो की टॉपिक की तरफ। तो गाइज मैंने यहाँ पर अपनी लाइव स्ट्रीम खोली है, यानी कि आप लोग प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और आप लोगों को यहाँ पर कुछ सेटिंग करनी है जो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप लोग उसे फॉलो करते हैं तो गाइज आपको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट तक लाइव स्ट्रीम में फ़ायदा मिलेगा, आपकी लाइव स्ट्रीम बार बार बंद नहीं होगी। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर स्ट्रीम पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग स्ट्रीम पर क्लिक करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर जिस पर भी लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो उस पर आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर मैंने सिलेक्ट कर लिया है फ्री फायर मैक्स, आप लोग देख सकते हो गाइज। और मैं यहाँ पर अपनी एडवांस सेटिंग पर जाता हूँ। अगर आप लोगों को लाइव स्ट्रीम नहीं करनी आती है तो गाइज मेरे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से वीडियो देख के और लाइव स्ट्रीम करना सीख जाइए। तो आप लोगों के लिए मैंने वीडियो पहले से बना दी है, आप लोगों को वो वीडियो एंड स्क्रीन में मिल जाएगी इस वीडियो के, तो आप लोग उसे देख लेना, इस वीडियो के बाद देखना गाइज। अगर आप लोग यहाँ से चले जाते हो तो गाइज आप लोगों की लाइव स्ट्रीम बार बार बंद होगी। तो गाइज आप लोगों को इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो गाइज मैंने यहाँ पर एडवांस सेटिंग पर क्लिक किया, आप लोगों को भी एडवांस सेटिंग पर सिलेक्ट कर लेना है। और गाइज यहाँ पर मेन टॉपिक है कि आप लोगों को स्ट्रीम की क्वालिटी क्या रखनी चाहिए। गाइज आप लोगों को यहाँ पर स्ट्रीम क्वालिटी पर क्लिक करना है और आप लोग अगर यहाँ पर ऑटो पर रखते हो तो गाइज आप लोगों के नेटवर्क के हिसाब से यहाँ पर स्ट्रीम की क्वालिटी आ जाएगी। तो गाइज आप लोग यहाँ पर ऑटो पर भी रख सकते हो। अदरवाइज आप लोगों के लिए मेरी एडवाइस है, अगर आप लोगों का नेटवर्क स्लो है तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर बहुत ही बड़ी problem होने वाली है। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर नेटवर्क की स्पीड भी आप लोगों की होनी चाहिए। अदरवाइज आप लोगों की नेटवर्क की स्पीड कम है तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर तीन सौ साठ पी तो ज़रूर करना चाहिए। अदरवाइज आप लोग यहाँ पर इसे नीचे कर देते हो तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर प्रोफाइल पर नोट देखने को मिलेगा। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर प्रोफाइल not approve से बचने के लिए आपको तीन सौ साठ पी से ऊपर करनी है। तो गाइज ये होगी हमारी स्ट्रीम क्वालिटी की बात। उसके बाद चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ, यानी कि सबसे ज़बरदस्त यूनिक ट्रिक है अभी तक। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर स्टोरेज में सिलेक्ट कर लेना है। गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरा स्टोरेज, तो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा सत्रह पॉइंट अट्ठासी जी बी यूज, यानी कि मेरे बत्तीस जी बी में से सत्रह पॉइंट अट्ठासी जी बी हो चुका है यूज। तो आप लोगों के भी अगर इतना ही तो गाइज आप लोग यहाँ पर लाइव स्ट्रीम में आपको कोई भी problem नहीं आएगी। अगर आप लोगों के आधे से ज़्यादा है तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर problem होने, आप लोगों का स्टोरेज साठ परसेंट भी भरा हुआ है तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर problem होने वाली है। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर चेक कर लेना है अपना स्टोरेज। और गाइज आप लोगों को यहाँ पर जो आप लोगों के लिए यूजफुल ऐप है तो आप लोगों को उसे डिलीट मत करना। और जो आप लोगों के पास थर्ड पार्टी के ऐप है तो गाइज आप लोगों को उसे डिलीट कर लेना, कम हो जाएगा और आप लोगों को यहाँ पर लाइव स्ट्रीम में कोई भी problem नहीं आएगी, क्योंकि rooter app स्वयं एक स्क्रीन रिकॉर्डर है जिससे आप लोगों को यहाँ यहाँ पर स्टोरेज भरने को देखने को मिलेगा। जैसे आप लोगों को यहाँ पर मिले तो गाइज आप लोगों को डिलीट कर देना है, आप लोगों को यहाँ पर थर्ड पार्टी के ऐप नहीं रखना है। तो गाइज आप लोगों को ये जानकारी कैसी लगी, फिर मिलेंगे इसी प्रकार की वीडियो के साथ, तब तक।